हेलो एवरीवन, तो आई होप गाइस सब ठीक चल रहा है, कुशल मंगल है आपकी लाइफ में। तो गाइस हमेशा की तरह आज भी हम बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टॉपिक है गाइस कि मान लो हम कनाडा में एक साल का कोर्स लेके आए, ठीक है जी। अब जैसे ही गाइस वो extend like study permit expire होने वाला होगा तो आपके होता है ना टिक टिक होना स्टार्ट हो जाएगा कि हाँ जी यार अब एक्सटेंड करवाना है, सेकेंड ईयर आज के बारे में सोचना है, स्टडी कहाँ पे लेनी है, कैसे लेनी है, कौन सा कॉलेज है, कौन सा कोर्स है, number of things are there, right. तो गाइज ठीक है वो होता है। तो उसके साथ साथ गाइज बड़ा एक इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है कि हाँ जी मान लो हमने Study Permit के लिए extension के लिए अप्लाई कर दिया, चलो जी अप्लाई कर दिया, बट जब से मेरी nd year की क्लासेस स्टार्ट होनी है तब से मेरी एप्लीकेशन पे कोई रिजल्ट नहीं आया। तो क्या मैं जो मेरी क्लासेस स्टार्ट होनी है nd year की, क्या वो मैं स्टार्ट कर सकता हूं, नहीं स्टार्ट कर सकता, मेरे कोई Work Permit पे इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा? तो गाइस ये सारी चीजें दिमाग में आती हैं, फिर क्वेश्चंस है गाइस, सबकी हर ऑलमोस्ट हर किसी के दिमाग में ये क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में गाइस यही चीज डिस्कस करेंगे कि हाँ जी क्या आप स्टडी कंटिन्यू कर सकते हो या नहीं कर सकते, कर सकते हो, क्या Work Permit पे कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्या प्रोसेस है, वो सारी चीजें गाइस मैं आपको बताऊंगा रियल एग्जाम्पल के साथ। आपको काफी क्लैरिटी आ जाएगी, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। एट द सेम टाइम मान लो आ, आपका Study Permit एक्सपायर हो गया बट आपने सोचा ही नहीं कि हाँ जी मुझे एक्सटेंड करवाना है या कुछ और कोई भी रीजन हो सकता है, राइट। तो उस केस में कैसे हमने आगे जाना है, ठीक है, क्या प्रोसेस होता है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप आपके लिए काफी वीडियो बेनिफिशियल होगी। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले guys thank you so much for watching my videos, बहुत प्यार दे रहे हो गाइस, एंड चैनल को सब्सक्राइब करते रहो, वीडियोस को लाइक करते रहो, कमेंट करते रहो, शेयर भी कर दो ताकि और लोगों के पास वीडियो पहुंच सके, उनका भी फायदा हो सके। क्योंकि गाइस हम हमेशा की तरह इस लाइक चैनल पे हमेशा रियल एक्सपीरियंसेस हम डिस्कस करते हैं जो लोगों के अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं, ठीक है। तो गाइस जस्ट इमेजिन जैसे हम आए हैं सारे वैसे ही आप ही आ रहे हो, मैं भी Study Visa पे आया था, तो आपके लिए इसलिए गाइस मैं रिलेट कर सकता हूं अपने एक्सपीरियंस को आप लोगों के एक्सपीरियंस के साथ। तो आई होप गाइस आपको बेनिफिट करेगी वो चीज, ठीक है। चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक को हम एक एग्जांपल के साथ डिस्कस करते हैं। मान लो किसी का जो Study Permit है वो एक्सपायर हो रहा है जी दिसंबर में, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022, ठीक है जी। और अभी उसका मान लो फर्स्ट ईयर चल रहा है, ठीक है, स्टडी का। चलो जी आ, जुलाई चला गया, अगस्त चला गया, सितंबर चला गया, अक्टूबर चला गया, ठीक है। अब वो होता है ना टिक टिक होना स्टार्ट हो गया, चलो जी अब क्या करें कैसे करें, है ना, कॉलेज ये वो कोर्स सारी चीजें देखनी है, सिलेक्ट करनी है। चलो जी आपने सिलेक्ट भी कर लिया और आपने मान लो Study Permit extension की फाइल भी आपने लगा दी, लॉन्च कर दी, ठीक है जी। अब उसके बाद क्लासेस आपकी नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट होनी है जी, जनवरी से। आपके पास अभी study permit जो एक्सटेंड करना था उस पर कोई रिजल्ट ही नहीं आया एप्लीकेशन का, अप्लाई स्टेटस पे आ रहा है। चलो जी ठीक है जी, फेयर इनफ। अब आपका क्वेश्चन होगा कि हाँ जी मान लो दिसंबर में भी नहीं आया और मेरा मान लो study permit एक्सपायर हो गया जो पहले था एग्जिस्टिंग वन, ठीक है, तो और क्लासेस मेरी स्टार्ट होनी है नए नए साल की या जो nd year होगा वो स्टार्ट होनी है मेरी नेक्स्ट ईयर, तो क्या मैं वो अप्लाइड स्टेटस पे, ठीक है, काम कर सकता हूँ या सॉरी काम मतलब स्टडी कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, ठीक है। तो गाइस उसका आंसर है आप कर सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब तक जब तक आपकी एप्लीकेशन पे कोई डिसीजन नहीं आता, लाइक पॉजिटिव ही आता है, कोई नेगेटिव डिसीजन नहीं आता, ठीक है। तो guys most of the time ये अप्रूव हो जाती है, so don't worry about it, but in case नहीं अप्रूव होती तब आप फिर स्टडी नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो आप अप्लाई स्टेटस पे हो गाइस, ठीक है, आपने अप्लाई किया हुआ है study permit extension के लिए, चुपचाप आपने कुछ नहीं करना, आप अपनी क्लासेस स्टार्ट कर दो गाइस nd year की, ठीक है, करते रहो अपना स्टडी, करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो, ठीक है, जब तक लाइक इन केस कुछ नेगेटिव आता है अभी आपकी एप्लीकेशन के लिए, ठीक है। तो गाइस ये होता है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बड़ा सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट है कि हाँ जी आप अप्लाई करो, एक्सपायर होने से पहले पहले आप अप्लाई कर दो, ठीक है, तो आप अप्लाई स्टेटस पे हो गए अगर इन केस आपका करंट study permit आपका एक्सपायर हो जाता है, ठीक है, तो आप अगले साल की क्लासेस गाइस अप्लाई स्टेटस पे आप स्टार्ट कर सकते हो, that's not a big deal. Clarity हुई गाइस, बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट था, राइट। चलो जी बहुत अच्छी बात है। अब नेक्स्ट गाइस एक और पॉइंट आता है, मान लो जी due to some reasons study permit हो गया जी एक्सपायर, ठीक है जी, मान लो किसी का दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक का था 2022, ठीक है, बिकॉज ऑफ सम रीजंस उसने एक्सटेंड नहीं करवाया जी और एक्सपायर हो गया, बाद में दिमाग में आया नहीं यार अब क्या करें, बिकॉज टेक्निकली तो गाइस वो हो गया ना कि हाँ आउट ऑफ स्टेटस हो गया वो, ठीक है। अब उसने कहा कि हाँ जी अब कैसे करें, मुझे स्टडी करनी है या कुछ भी उसका प्लान है, ठीक है। अब गाइस उसके उस केस में क्या होगा ना, उसके पास 90 डेज होते हैं टू रिस्टोर his status, ठीक है। अब 90 डेज में उसको अपना बताना है कि हाँ जी मुझे एक्सटेंड करना है या क्या करना है, ठीक है, तो वो 90 डेज के विद इन 90 डेज आपको कर देना चाहिए, ठीक है जी, क्लियर है। उसमें नुकसान ये होता है कि हाँ जी आपको फिर टू हंड्रेड डॉलर एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं रिस्टोर करने के लिए अपना स्टेटस, ठीक है, वो टू हंड्रेड डॉलर आपके एक्स्ट्रा लग जाते हैं, बट आप कर सकते हो, इट्स नॉट लाइक कि आप नहीं कर सकते हो कि हाँ जी ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इवन ना your study permit is expired, ठीक है, you have 90 days to make a decision कि हाँ जी आपने करना क्या है, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली गाइस आप अपना स्टेटस रिस्टोर कर सकते हो, उसके two hundred dollar you have to pay extra, and other than that study permit extension के लिए वन फिफ्टी डॉलर होते हैं गाइस, वो आपको पे करने पड़ते हैं, ठीक है, इन केस आप एक्सटेंड करवा रहे हो, ठीक है। तो यही यही चीजें होती हैं। आप, आपका study permit एक्सपायर नहीं हुआ तो क्या प्रोसेस है कि आप स्टडी कर सकते हो नेक्स्ट ईयर के लिए स्टार्ट कर सकते हो, Study permit application approve हुए बिना, तो भाई वो भी मैंने आपको बता दिया। मान लो आपका एक Study Permit एक्सपायर भी हो गया, उसके बाद का क्या प्रोसेस है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो गाइस सी क्लैरिटी आ गई हर चीज पे, हर पॉइंट पे, राइट। एक क्वेश्चन और आता है कि हाँ जी मान लो कि Study Permit मैंने अप्लाई किया हुआ है, extension के लिए अप्लाई किया हुआ है, ठीक है, मैंने क्लासेस स्टार्ट कर ली जी अप्लाई स्टेटस पे ही, ठीक है, तो क्या जब मैं Work Permit के लिए अप्लाई करूंगा दो साल के बाद, जैसे हम कहते हैं कि तीन साल का Work Permit मिलता है, उसमें कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा? गाइस टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप दो साल का आपका course है, ठीक है, मतलब टोटल वन प्लस वन भी करते हो आप, तब भी guys you will be eligible for three years work permit and you will get it for sure. Okay, tension लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप सारे रिक्वायरमेंट्स है वो फुलफिल कर रहे हो गाइस, तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है जी। तो Work Permit पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, even if you work on apply, if you even if you study on apply status. I hope इस वीडियो से आपको काफी ज्यादा क्लैरिटी आ गई होगी कि हाँ जी अगर ये चीज है तो ऐसी होगी, ये चीज है तो ऐसी होगी। तो भाई ठीक है, मतलब काफी लोगों के दिमाग में क्वेश्चंस आते हैं तरह तरह के, उनको लगता है कि हाँ जी ये हो जाएगा वो हो जाएगा, या फिर ये भी चीज होती है उसने ये बोल दिया उसने ये बोल दिया। गाइस सब चीज Canada Immigration की वेबसाइट पे लिखा हुआ है, ठीक है, जो जी मैं बोल रहा हूँ, हम डिस्कस कर रहे हैं गाइस, तो ऐसा नहीं कि हवा में बातें हो रही हैं, ठीक है। फ्रेंड्स ने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है, उन्होंने एक्सपीरियंस की हुई हैं चीजें, ठीक है, साइट वेबसाइट पे लिखी हुई हैं ये चीजें, ठीक है। तो आप भी गाइस ये इंफॉर्मेशन सुनो एंड uh, आप इस चीज को गाइस जाके पढ़ो भी, मैं यही हमेशा रिकमेंड करता हूं ताकि आपको और ज्यादा क्लैरिटी आ जाए। इन केस आपको फिर भी क्वेश्चन आते हैं या फिर कोई और डाउट आता है आपको गाइस, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, वहां पे क्वेश्चन पूछ सकते हो और कमेंट सेक्शन में अपना अपना गाइस अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। I try to answer that question as soon as possible, ठीक है। तो गाइस सी हमेशा की तरह आज हमने बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस किया है and I wish you all the best. घबराने की जरूरत नहीं है, हर चीजें हो जाएंगी। Sometime it may like it may take some time, but हाँ eventually you will definitely get success. And chalo guys, I see you next time with another topic, another discussion. Till then, stay safe, stay calm and enjoy your day. And guys, channel को सपोर्ट करते रहना, सब्सक्राइब पे उस घंटी पे भी आ, क्लिक कर देना ताकि कोई मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास पहुंच जाए। एंड गाइस फ्रेंड के साथ भी शेयर करना ताकि उनका भी फायदा हो सके। चलो guys, see you next time, bye bye guys, take care, enjoy, bye bye.